नमस्कार प्रिश्टी अमरत बुटी से वसंस्तान में एक बार फ्रेशर श्वागत हैं मैं गुरुजी गुविन आज हम पात करेंगे मुत्र रोग के बारे में इस्ती प्रुष दोनों को कभी कभी इस समस्या से हमें देखा गया है कि वहने कापी परिशानी होती है अगर किसी वैक्ति को अचानक से मुत्र यानि पेशाब का रुक जाना या पेशाब बंद हो जाना एक या दो दिन तब बातरूम नहीं उतर पाती है पेशाब नहीं हो पाता है बातरूम खुलकर नहीं कर पाता है तो ऐसे में वह व्यक्ति बहुत ही परिशान हो जाता है ब्याकुल हो जाता है और बहुत ही परिशान रहता है तो ऐसे में अगर आपका कोई घर का सदस्ट इस व्यक्ति या कोई भी परिशान है तो उसके लिए हम आज एक अषदी लेके आए हैं इस ओसदी का नाम है कर्मि सुरा कर्मि सुरा जो ये उषदी है ये एक प्धारत सपेद कलल कर ये प्धारत आप देख पाag रहा होंगे इसका हम प्रियोग बता रहा है ये बहुत ही आशान है, बहुत कारगर है इसको क्या करना है हमें इस कर्मी सोरा को पीस लेना है और एक कपड़े में भिगो कर रख लेना है जिस ब्यक्ति को पेशा खुल कर नहीं उतर पा रहा है उस ब्यक्ति की नाभी के पास पेड़ू में हमें इसको कपड़े को लगा देना है कुछ देर के पश्चात आप देखेंगे कि उसका बातरूम जो पेशा बंद हुआ है वो धीरे धीरे चालू होने लगेगा उसे बातरूम खुल कर आने लगेगी यह आशदी इसे यह पुरुस किसी तरह की अगर मूत्र रहों की शमस्या है। बातुम खुल कर नहीं हो रही है। बातुम रोग गया है। उसमें यह ओश्री बहुत ही कारकर रही। इश्वसदी का प्रियोग कर सकते हैं और अपने घर के शदस्या किसी व्यक्ति को अगर ऐसी कोई शमस्या आ जाती अचानक से तो इश्कलमी सोरा का प्रियोग करके आप उस व्यक्ति को इस शमस्या से निजात दिला सकते हैं